हेलो दोस्तों, एक्स फोर्टी फैक्ट में आप लोगों का स्वागत है। फैक्ट नंबर वन, इटली और फ्रांस पूरी दुनिया में सभी वाइनों का चालीस परसेंट से अधिक उत्पादन करते हैं। फैक्ट नंबर टू, गोल्फ ही चांद पर खेले जाने वाला एकमात्र पहला खेल है। दरअसल छह फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को Apollo fourteen मिशन की एक एस्ट्रोनॉट Alan Shepherd ने गोल्फ की गेंद को मारा था मून की जमीन पर। Fact number three, Yellowstone National park को लुइस कैरोल के book Alice Adventure in Wonderland के रूप से मिला के येलोस्टोन पार्क को Wonderland नाम दिया गया। फैक्ट नंबर फोर, Antarctica पूरी पृथ्वी पर सबसे ठंडा और सबसे हवा वाला और सबसे ऊंचा और सबसे शुष्क महाद्वीप है। Fact number five, fake island. दरअसल सौ से अधिक वर्षों के नक्शों ने सैंडी नाम के एक द्वीप को दिखाया है जो दरअसल एग्जिस्ट ही नहीं करता है। न्यू कैलेडोनिया के उत्तर पश्चिम में सैंडी द्वीप नामक एक रहस्यमयी जगह नक्शों पर आ गई थी। ये गूगल अर्थ पर भी एक स्थान के रूप में दिखाई दिया है, लेकिन जब वैज्ञानिक वहां पहुंचे तो उन्हें ठोस जमीन की जगह खुला पानी मिला। सैंडी द्वीप को पहली बार अठारह सौ छिहत्तर में व्हेलिंग शिप वेलोसिटी द्वारा रिकॉर्ड किया गया था और पहली बार उन्नीस सौ आठ में ब्रिटिश एडमिरलिटी चार्ट में भी इसका उल्लेख किया गया था, पर फ्यूचर में इसका कोई एग्जिस्ट ही नहीं मिल पाया। फैक्ट नंबर सिक्स, जापान में Ronald McDonald को स्पष्ट रूप से आर ध्वनि की कमी के कारण Donald McDonald कहा जाता है। Fact number seven, Cooper's Hill cheese rolling and wake. दरअसल हर साल इंग्लैंड में कूपर की पहाड़ी की चोटी से डबल ग्लोसेस्टर चीज का एक राउंड रोल किया जाता है, जिसके बाद प्रतियोगी उसके पीछे दौड़ते हैं। फिनिश लाइन तक पहुंचने वाले को पहले व्यक्ति माना जाता है और उन्हें चीज मिलता है। Fact number eight, Takanakuy Peru का एक त्यौहार है जिसे फाइटिंग फेस्टिवल भी कहा जाता है, जो किसी भी अन्य त्यौहार की तरह भोजन, पेय, संगीत और नृत्य शामिल है, पर इसमें यूनिक कंपोनेंट है पब्लिक फाइट, जो हर कोई करते हैं और इसे फ्रेंडली फाइट कहा जाता है। फैक्ट नंबर नाइन, यूं तो हर दिन छोटे छोटे उल्का पिंड पृथ्वी की सतह पर टकराते हैं, पर सभी कॉमन होते हैं, पर एक उल्का पिंड है जो बेहद यूनिक है, जिसका नाम है Fukang उल्का पिंड। जब ये पृथ्वी की सतह से टकराया तो एक आम उल्का पिंड की तरह ही दिखा, पर जब इसे खुले में काटा गया तो एक मनमोहक नज़ारा देखने को मिला। चट्टान के भीतर ओलिवियन नाम का खनिज के प्रभासी सुनहरे क्रिस्टल निकल, लोह और एक चांदी के छत्ते के बीच चमक रहे थे। चीन के झिंजियांग प्रांत के गोबी रेगिस्तान में सन दो हज़ार में इसे खोजी गई थी। Fact number ten, animal psychologist शोध के अनुसार डॉग औसत दो साल के बच्चे जितने इंटेलिजेंट होते हैं। तो दोस्तों, अगर फैक्ट अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर ठोक देना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।